मामले में नया मोड़ तब आया जब सोशल मीडिया पर अचानक दो वीडियो अपलोड किए गए, जिसका जिक्र एफआईआर में पीड़िता ने किया है। दावा किया जा रहा है कि वीडियो में दिख रहा शख्स मेवाराम जैन है। हालांकि एनडीटीवी राजस्थान इसकी पुष्टि नहीं करता है। गैंगरेप मामले में आरोपी बाड़मेर के पूर्व कांग्रेस विधायक मेवाराम जैन के खिलाफ पीड़िता की याचिका पर आज बुधवार को राजस्थान हाईकोर्ट सुनवाई करेगी। दावा किया जा रहा है कि मामले से जुड़े दो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद से मेवाराम जैन की मुश्किलें बढ़ गई हैं। पीड़िता ने जोधपुर में राजस्थान की पिछली सरकार में मंत्री रहे बाड़मेर के पूर्व विधायक मेवाराम जैन और आरपीएस आनंद सिंह राजपुरोहित समेत नौ लोगों के खिलाफ गैंगरेप का मामला दर्ज कराया था। पुलिस को दिए आवेदन में पीड़िता ने कहा था कि मेवाराम जैन ने उन्हें बेटी कहा था, लेकिन बाद में मजबूरी का फायदा उठाते हुए उसके साथ गैंगरेप किया। यही नहीं, उनकी नाबालिग बेटी के सामने उनके साथ छेड़छाड़ की। सोशल मीडिया पर शुक्रवार दोपहर शेयर किए गए वीडियो में एक वीडियो छह मिनट और दूसरा तिरपन सेकंड का है। पुलिस रिपोर्ट में पीड़िता ने कहा था कि पूर्व विधायक ने रेप करते हुए वीडियो भी बनवाया था। बयान में पीड़िता ने यह भी कहा था कि मेवाराम जैन और रामस्वरूप का उससे मन भर गया है, तो उन्होंने दूसरी पंद्रह साल की लड़कियां लाने को कहा था। सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद पूर्व कांग्रेस विधायक मेवाराम जैन पिछले तीन दिनों से ट्विटर पर टॉप ट्रेंड में है। दो दिन तक मेवाराम जैन के वायरल वीडियो को लेकर चर्चा आम थी, लेकिन तीसरे दिन जनता ने मेवाराम जैन की गिरफ्तारी की मांग की थी, जिससे सुबह से ही हैशटैग मेवाराम जेल में डालो एक्स पर ट्रेंड करने लगा। जोधपुर पश्चिम में राजीव गांधी थाने में पीड़िता ने पूर्व विधायक मेवाराम जैन समेत नौ लोगों के खिलाफ पॉक्सो सहित अठारह धाराओं में गैंगरेप का मामला दर्ज कराया है। बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को दर्ज कराई गई उक्त एफआईआर में मेवाराम, रामस्वरूप आचार्य, कोतवाल गंगाराम खावा, दाऊद खां, बाड़मेर डीसीपी आनंद सिंह राजपुरोहित, बाड़मेर के प्रधान प्रतिनिधि गिरधर सिंह सोढ़ा, नगर परिषद उपसभापति सुल्तान सिंह, प्रवीण सोठिया, गोपाल सिंह राजपुरोहित के नामों का जिक्र है। पूर्व विधायक के अश्लील वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कार्रवाई करते हुए मेवाराम जैन को तत्काल प्रभाव से पार्टी से निलंबित कर दिया। शनिवार देर शाम सोशल मीडिया पर आदेश की कॉपी शेयर करते हुए कांग्रेस ने ये जानकारी साझा की। पुलिस ने गैंगरेप की शिकायत के बाद पीड़िता का मेडिकल करवाया और बयान भी दर्ज किए, लेकिन गिरफ्तारी से पहले आरोपी मेवाराम जैन ने हाई कोर्ट की शरण ले ली और हाई कोर्ट ने राहत देते हुए मेवाराम की गिरफ्तारी पर 25 जनवरी तक रोक लगा दी। हालांकि हाईकोर्ट आज मामले की सुनवाई करेगा, जिसमें मेवाराम की गिरफ्तारी की तलवार लटक गई है।